औपचारिक तौर पर टाइटन पनडुब्बी को ढूँढने का काम बंद कर दिया गया है। और वैसे भी समंदर की इतनी गहराइयों में जाकर टाइटन पनडुब्बी और इसमें मारे गए लोगों को ढूंढना या उनके अवशेषों को तलाशना ये संभव नहीं दिखाई पड़ रहा है। इसके लिए ठीक वैसा ही प्रयास करना पड़ेगा कि कोई पनडुब्बी भेजी जाए इतनी गहराई में। लेकिन अभी तक जितनी भी एजेंसियाँ लगी हुई थी अपने अपने स्तर पर काम कर रही थी, उनको औपचारिक तौर पर विराम दे दिया गया है। ये इस वक्त की बड़ी खबर है। टाइटन पनडुब्बी हादसा मामले में कई एजेंसियाँ और इनका एक अंतर्राष्ट्रीय समूह जांच में जुटा हुआ था। एजेंसियों का अंतर्राष्ट्रीय समूह पर्यटकों को titanic का मलबा दिखाने ले गई पनडुब्बी टाइटन में हुए विस्फोट के सही कारणों का पता लगाने की कोशिश कर रहा था। लेकिन इस बीच कुछ जांच एजेंसियां मौके से पहले ही वापस बुला ली गई थी। अब औपचारिक तौर पर इस पूरी जांच पड़ताल को विराम दे दिया गया है। इनमें US coast guard, US national transportation safety board, Canada के ट्रांसपोर्टेशन सेफ्टी बोर्ड, फ्रांसीसी समुद्री हताहत जांच बोर्ड और United Kingdom marine accident investigation branch के जांचकर्ता मिलकर 18 जून की दुर्घटना की जांच कर रहे थे। कनाडा के अधिकारियों के समन्वय के साथ न्यू फाउंडलैंड के पोर्ट ऑफ सेंट जॉन में सबूत इकट्ठा किए जा रहे थे। यूएस कोस्ट गार्ड और एजेंसी के मुख्य अन्वेषक कैप्टन जेसन न्यूबायर ने रविवार को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में पहले ही कहा था कि उत्तरी अटलांटिक सागर में समुद्र तल में खोज अभियान जारी है और उन्होंने दुर्घटना स्थल का मानचित्रण किया है। हालांकि उन्होंने इस संबंध में कोई जानकारी नहीं दी थी कि जांच कब तक पूरी हो पाएगी, लेकिन ऑफिशियली जब इसको रोक दिया गया है अब, तो इससे यह तय हो गया है कि कोई बहुत ज़्यादा जानकारियां इस मामले में नहीं मिल पाई। समंदर की गहरी तलों में ये पनडुब्बी कहीं चली गई, इसके अवशेष कहीं चले गए हैं। ये कहा जा रहा है अलबत्ता कि आने वाले दिनों में हो सकता है कुछ इसी तरह से एक पनडुब्बी को भेजा जाए। ऐसा नहीं है कि पनडुब्बियां पहले नहीं भेजी गई हैं, इतनी गहराई तक नहीं गई हैं, लेकिन ये हादसा होने के बाद हर एक के मन में डर है। सबसे पहले तो हादसे के कारण सामने नहीं आ पा रहे हैं, किस तरह से इस पनडुब्बी में विस्फोट हो गया, किसी चीज़ से टकरा गई, कुछ और घटना हुई है। ऐसे में किसी और दुर्घटना की आशंका को देखते हुए भी फिलहाल कोई बहुत भीतर तक की जांच नहीं की जा रही है, लेकिन आने वाले दिनों में बहुत मुमकिन है कि ये जांच हो पाए। तटरक्षक बोर्ड जरूरत के हिसाब से अभियोजकों की को सिफारिश करेगा। अमेरिकी कोस्ट गार्ड ने पिछले गुरुवार को घोषणा की थी कि पनडुब्बी का मलबा समुद्र तल पर titanic जहाज के मलबे से करीब 488 मीटर दूर मिला। वहीं कनाडा के परिवहन सुरक्षा बोर्ड ने शनिवार को कहा था कि उसने पनडुब्बी हादसे की जांच शुरू कर दी है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक साजिश के एंगल से भी इस पूरे मामले की जांच की जा रही है। इसके लिए जहाज और पनडुब्बी के डेटा का विश्लेषण बहुत ज़रूरी है, तो ये जब सामने आएगा तो और पता लग पाएगा। फिलहाल जांच में जहाज की वॉइस रिकॉर्डिंग को भी शामिल किया जाएगा ताकि हादसे के दिन क्या-क्या हुआ था इस बात का पता लगाया जा सके। मामले में कनाडा ट्रांसपोर्ट सेफ्टी बोर्ड यानी टीएसबी के अध्यक्ष कैथी फॉक्स ने बताया कि उनकी ओर से गठित टीम ने शनिवार को polarprince का दौरा किया। इस दौरान सारे डेटा और उपयोगी जानकारियों को इकट्ठा किया गया। उन्होंने कहा कि हमारी जांच का उद्देश्य किसी को दोष देना नहीं है, बल्कि हर एंगल से इस हादसे की हकीकत पता लगाने की है। वहीं दूसरी ओर रॉयल कैनेडियन माउंटेड पुलिस अधीक्षक केंट ओसमेंट ने कहा कि अधिकारी ये निर्धारित करने की कोशिश कर रहे हैं कि क्या मामला आपराधिक जांच के लायक है।
आपराधिक जांच तभी की जा सकेगी जब उस दिशा में थोड़ा बहुत सबूत मिलेगा। ये भी पता लगाने की कोशिश की जाएगी कि क्या इस अभियान में कोई नियम तोड़ा गया है या नहीं। यह हादसा जहां पर हुआ वो नो मैंस लैंड है, यानी यहाँ पर किसी भी देश का अधिकार नहीं है। ऐसे में हादसे के बाद यह सवाल उठा था कि आखिर कौन सी एजेंसी इस घटना की जांच करेगी। अब इसको लेकर एक संयुक्त जांच बैठाई गई जिसमें US coast guard, US national transportation safety board, Canada के ट्रांसपोर्टेशन सेफ्टी बोर्ड, फ्रांसीसी समुद्री हताहत जांच बोर्ड और United Kingdom marine accident investigation branch को शामिल किया गया। फिलहाल अमेरिका और कनाडा के अधिकारियों ने पानी के नीचे हुए विस्फोट के कारणों की जांच शुरू करने के बाद में इसको विराम दे दिया है। अब अभी कोई इन्वेस्टिगेशन अब नहीं चल रहा है। जितनी जानकारियां जुटाई गई हैं इनका विश्लेषण किया जाएगा। बहुत मुमकिन है बाद में फिर कोई पनडुब्बी भेजकर इसकी जांच पड़ताल की जाए। इस सवाल का जवाब पता लगाने की कोशिश की जा रही है कि यह हादसा कैसे हुआ और इसके लिए कौन जिम्मेदार है। अभी तक ये पता नहीं लग पाया और साजिश से इनकार नहीं किया जा सकता जब तक कि सभी सबूत या बहुत स्पष्ट तौर पर यह बात सामने ना आ जाए कि आखिर हादसे की असली वजह क्या है। पनडुब्बी में कुल पांच लोग सवार थे, जिनमें titanic मामलों के एक प्रमुख विशेषज्ञ, ब्रिटिश अरबपति, पाकिस्तान के दो सदस्य समेत इस मिशन को संचालित करने वाली कंपनी के सीईओ की भी मौत हो गई। ऐसे में जानना भी जरूरी है कि हादसा कैसे हुआ होगा, समुद्र की गहराई में छोटी सी खामी किस तरह मौत की वजह बन सकती है। ये आने वाले इस तरह के मिशंस के लिए, इस तरह के एडवेंचर्स के लिए, एक्सपेडिशंस के लिए बहुत ज़रूरी है। विशेषज्ञों का मानना है कि समुद्र की गहराई में पानी का किसी भी चीज़ पर दबाव बहुत ज़्यादा होता है। ये चार पाँच हज़ार पाउंड प्रति वर्ग इंच तक हो सकता है, जो धरती के मुकाबले साढ़े तीन सौ गुना ज़्यादा होता है। ऐसे में पनडुब्बी में कोई छोटी सी खामी भी भारी पड़ सकती है। पनडुब्बी में छोटा सा लीक भी अंतः विस्फोट यानी इम्प्लोजन, जैसे एक्सप्लोजन होता है बाहर से, ऐसे अंदर से विस्फोट हो सकता है, का कारण बन सकता है। गौरतलब है कि ये विस्फोट मिली सेकंड के भी एक अंश में होता है, यानी कि पलक झपकते ही कम से कम समय में पनडुब्बी में ज़बरदस्त विस्फोट हो सकता है और हुआ होगा। इसमें यह भी एक थ्योरी रखी जा रही है। यात्रियों को सोचने समझने का मौका भी नहीं मिलता है, एक पल में सब कुछ खत्म हो जाता है। अब titan के साथ क्या हुआ है ये तो पूरे विश्लेषण के बाद ही पता लग पाएगा।
Amar Ujala अब आपके टीवी पर भी। अपने स्मार्ट टीवी पर यूट्यूब पर सर्च करें Amar Ujala, channel सब्सक्राइब करें और देखें ताजा खबरें, वो भी एचडी क्वालिटी में। और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि हर खबर हो आपके घर। Amar Ujala, निष्पक्ष, निर्भीक, निरंतर।